tableau की इस सीरीज़ में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और इस कोर्स में आपको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है कि जहाँ पे आपको सारे के सारे कोर्स के कंटेंट मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि tableau को इंस्टॉल कैसे करना है और कौन सा वर्जन जो है आज हम इंस्टॉल करने वाले हैं और इस पर काम करने वाले हैं। फिर tableau के ऊपर डेटा विजुअलाइजेशन करेंगे। टाइम ज़ाया किए, किए बिना चलते हैं। स्क्रीन आपके सामने है जनाबे वाला। यहाँ पे आपने लिखना है tableau public. Tableau public पे जाके आपने पहली वेबसाइट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके सामने गो टू tableau public आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपने tableau public के लिए यहाँ से साइन अप कर लेना है। पहली चीज़ ये। सेकेंडली आपने क्या करना है, tableau public को आपने डाउनलोड भी करना है। अब मैं tableau public के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं tableau public download public edition, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ से tableau public को डाउनलोड करना है। और ऑब्वियसली आपको पता है कि डाउनलोड द ऐप करने के लिए यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। मैं डाउनलोड द ऐप करता हूँ, ये कुछ इन्फॉर्मेशन मांग रहा है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अम्मार तुफैल, बिजनेस ईमेल कोई भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे info at codanics dot com लिख देता हूँ। कंट्री हमारा पाकिस्तान है, मैं यहाँ पे पाकिस्तान लिखूँगा because even though I am in Germany, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि पाकिस्तान बेस्ड जो है वो काम किया जाए। यहाँ पे मैंने लिखा, मेरे पास ये अब डाउनलोड होगा। Thank you for downloading Tableau Public Edition. If you download doesn't begin automatically, click on this or this. ठीक है, लेट्स सी जी कोई चीज़ ब्लॉक तो नहीं कर रही। ऑलवेज पॉप अप, डन। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, it's started downloading now. So मेरे पास tableau public यहाँ पे इंस्टॉल डाउनलोड हो रहा है। आप इसकी मीनवाइल यहाँ पे अपनी आईडी भी बना लेंगे tableau की, ताकि आप इसको यूटिलाइज भी कर सकें। अब होता क्या है कि जब आपने tableau public को यूज़ करना है तो आपके पास ये वेबसाइट है। जैसे मैंने tableau public पे जाके क्रिएट पे जाके वेब ऑथरिंग और download Tableau desktop public edition यहाँ पे क्लिक किया था, यहाँ से डाउनलोड हो गया। ये वेब ऑथरिंग है। यहाँ से लर्न पे क्लिक करने के बाद आपके पास बेतहाशा tableau के रिसोर्सेज यहाँ पे स्टार्ट हो जाते हैं। हाउ टू वीडियोस के अंदर आप सैम्पल डेटा भी देख सकते हैं, कम्युनिटी रिसोर्सेज भी देख सकते हैं, there are many other things. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से सैम्पल डेटा को डाउनलोड भी करेंगे एक्सेल की शीट्स के अंदर और इन पे काम करना हम स्टार्ट करेंगे। जैसे हमारे पास ये डाउनलोड हो जाएगा then we will install that as well और इसको हम और भी अच्छे तरीके से सीखेंगे। तो हम यहीं से डाउनलोड करेंगे और फिर इस पर काम करना स्टार्ट कर देंगे। और आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ इस वेबसाइट को ज़रूर एक्सप्लोर करें, क्योंकि एक्सप्लोर करने से आपको समझ आएगी कि किस तरीके से tableau जो है वो काम कर रहा है। अब यहाँ पे आ, मेरे पास ये डाउनलोड हो गया। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इट्स ऑलमोस्ट डन। फाइनल जो क्रोम साहब हैं वो काम कर रहे हैं। आपने क्या करना है, यहाँ पे अपनी आईडी मीनवाइल बना लेनी जो मैंने आपको बताया। अब जैसे मेरे पास डाउनलोड होगा, मैं वापस जाऊँगा डाउनलोड्स के अंदर। डाउनलोड्स के अंदर जाने के बाद ये मेरे पास एक फ़ाइल पड़ी हुई है, मैं इसको राइट क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, इसको मैं ओपन करता हूँ, it will take some time. तो जैसे मेरे पास ओपन होगी then we will install this. ये मेरे पास जी फाइल ओपन हो चुकी है, ठीक है। अब इस फाइल के साथ साथ मैं यहाँ पे टर्म्स एंड एग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर लेता हूँ। Do not send me the product, do not send the product use data. फिर इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये कह देता है कि जनाब आपका जो है do you want to allow this app to make changes to your device, I said yes. तो यहाँ से हम इसको इंस्टॉल करना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि sometimes it takes a lot of time to just to download, तो आपने थोड़ी धीरज रखनी है और फिर इस चीज़ को इंस्टॉल करना है। अब अगर आपके पास यहाँ पे tableau जैसे पब्लिक इंस्टॉल होगा then you will see कि आपके पास यहाँ पे tableau public जो है ऑटोमेटिकली, अ, चलना भी स्टार्ट हो जाएगा। And this is how your Tableau is opening here, ठीक है। सेकंड एक और चीज़ है जनाबे वाला, जिनके पास स्टूडेंट आईडी है और जिन लोगों के पास, अ, यहाँ पे मैं पहले लिखता हूँ tableau फॉर स्टूडेंट्स, आपने क्या करना है, tableau फॉर स्टूडेंट्स पे जाना है और यहाँ पे अपना फ्री का tableau एक साल के लिए आपको मिलेगा या बारह माह के लिए, छः माह के लिए, उसको आपने डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। अगर आप tableau फॉर एजुकेशन पे क्लिक करते हैं, tableau फॉर टीचर्स है मेरे ख्याल से, या फॉर टीचिंग, तो आप यहाँ से tableau फॉर टीचिंग के ऊपर भी जा सकते हैं। मेरे पास ये जर्मन में आ रही है वेबसाइट, मैं कोशिश करता हूँ कि इंग्लिश वाली ओपन करूँ। सो हियर you go, आप यहाँ पे इंडिविजुअल लाइसेंस भी ले सकते हैं और मल्टीपल भी। सो, अगर आप टीचर हैं तो आपको इनका प्रोफेशनल वर्जन भी मिल जाएगा। इसके अलावा आपकी यूनिवर्सिटी भी अक्सर औकात आपको डिफरेंट वर्जन दे रही होती है, बट हम इस कोर्स के लिए tableau public को यूज़ करने वाले हैं ताकि सभी जो हैं एक ही स्टेज के ऊपर काम करें। ये है जी tableau हमारे पास। अब नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि tableau को इंस्टॉल तो हमने कर लिया, अब हमने tableau को यूज़ कैसे करना है और किस तरीके से इसकी पावर को यूटिलाइज करते हुए हमने डिफरेंट किस्म के डैशबोर्ड बनाने हैं। लेकिन सबसे पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब और YouTube channel codanics dot com पे जाके आप YouTube Channel का लिंक भी देख सकते हैं और इस कोर्स को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। ठीक हो गया, नेक्स्ट वीडियो में मिलें फिर। Okay, see you in the next one, जिसमें हम क्या करने वाले हैं, tableau में डेटा को इंपोर्ट करेंगे। Let's see.